स्रीकाल जी, ESS Global तो मैं है डॉक्टर सपनसंदू विदेश चाके पढ़न दा, उथे वदिया, युनिवर्स्टीच, अड्मिशन लेन दा, जेडा तोड़ा सुपना है, ओ साकार करदा ESS Global ओ नाम जो पिछले कई सालां तो तोड़ा, एक मार्क दर्शक बनके तोड़ा हर सुपना साकार करदा ओ सुपने जो सिफ तोड़े नहीं हुंदे तोड़े पूरे परवारते हुंदे ने तो जदो इसे गल करदे हैं, हाँ Canada जान दी ता एस वेले सारे जेडे अस्पारेंस ने उना दे मांचा तड़कू है कि हुं जड़ा अपकमिंग सेशन है, जैनुवरी 22 वाला सेशन ओधे सानवेशन मिल सकती है, सादे फेवरेट चैनेडाच ते सादे नाल ने आज आज सादे Canada Expert Anita Ma'am जो कि सानु दसन के हां जी हल्ले भी तुसी अद्मीशन ले सकते हो कि में केडे स्ट्रीम विच, केडे से थे विच चैनेडा केड़ा ये अनीता मैम वेलकुम करते है सादे छेकल अनीता मैम अनीता मैम तो रड़े बाडे ले नाल एक नमाना रखती है पस दिया उन्यून सादे लोडे कनेडा मेडम मैम बच्च को बहुत जाद जाद एकसाइफाइमेंटे कि लिए अगर में बिटिश कोलंबिया वंगुर में उनिवर्स टी कानड़ा वेस्ट की ऑप्शन है एंद एज अनिवर्सटी अनिवर्सटी इस लोकेटेड इंडाउन बांकूर विज इस वेरी गुड्ट ऑफशन पॉर अगर मैं बात करों कोर्स दोडेह अंब्या अगर कोई student है, BBA है, BICOM है, तो student can apply. Majorly क्या होता है, कि अगर कोई भी student master's के लिए अपलाई करता है in Canada में, तो उनको 4-year के bachelor degree चाहिए होती है. But this is the university, जो कि एक foundation देते हैं, if student ने BBA किया है, या BICOM किया है, या वे कोई भी undergraduate की degree गरी है, तो this university is specifically for those student, जो undergraduate, non-business background से भी हो, तो उनको भी admission देते हैं for MBA, and अगर student ने 3 साल का BICOM या BBA किया है, तो भी student इनकी MBA के लिए eligible है. So this is the option for January 2022 intake. मैं मैं इनी मज़ेदार option देती है, मैंने, मैं तो बस एक कोई चीज याद रही, Downtown Vancouver, जड़े तुसी एस्पारंस वधिया जगाते पढ़ना चांदे हो, जड़े याद फसलेटीज मैं दास रहने के MBH admission मिल सकती है, मतलब कि इदेली stream दा कोई issue नहीं है? मैं, अगर मैं वीजा प्रस्पेक्टिव से देखो, तो हमारे लिए stream हमेशा ही important है, यहां पर best part क्या है कि इनकी जो MBA है, they have eight specialization. So, अगर मैं बात करते हूँ, तो सबसे पहले इनका जो MBA है, that is in leadership, human resource and financial management, business analytics, marketing and digital, marketing, consulting and non-profit. And this most important, मेरा favorite, entrepreneurship. So, यह इनके पास specialization है, so student अगर जा रहा है, तो यह in eight specialization में कर सकता है, in short, अगर student है, BBA है, BCOM है, तो वह भी admission ले सकता है, like इनके पास specialization है, वह management में भी है, human resource management में भी है, marketing में भी है, and अगर student is from IT background, so उनके पास marketing and digital की भी specialization है, and अगर student काफी टाइम से, universities में majorly क्या होता है, कि अगर कोई university में apply करना चाहता है, तो Canada में इस चीज का बड़ा problem बढ़ता है, कि if student is going for the post graduate program, उनका five years से जादा academic gap नहीं होना चाहिए, but अगर आप university में apply कर रहे हो, तो उस चीज का यह factor नहीं आता है, let's suppose if student is, you know, he has done bachelors from India, and अभो काफी टाइम से अपना business run कर रहा है, तो student can apply for the MBA in entrepreneurship, so इसमें भी वो apply कर सता है, so academic gap का भी आसज कोई issue नहीं आएगा, अगर मैं बात करती हूँ तो consulting भी है, and non-profit भी है, so these are the specialization in this MBA, इन यह बढ़िया specializations नहीं फादा होगा है, कि जह कोई gap भी है, वी कवर होगा, जह तुसी अपना business run कर रहे है, वी कवर होगा, तो जह तुसी IT sector तो हो, कोई हो, तो स्ट्रीम है, ते ताम ही कोई issue नहीं नहीं है, वाम है, अगर student application apply करता है, तो University Canada वैसे हमें 5 working days में offer letter आ रही है, इस time पर, तो अगर कोई January intake के लिए लिए तो इस time पर सबसे ज़्यादा issue है कि January intake तो apply कर ले, बट offer letter कहां से आएगी जल्दी, So this is the best option for those students जो January intake के लिए लिए जल्दी offer letter है, So 5 working days is the turn around time for the offer letter इसली हुन तुसी बिल्कुल लेट ना हो, केंदेने के इस तो वड़ी opportunity तो अगर दरवाजे ते कदी नहीं आएगी, किस से 5 working days विच तौनो विच तौनो भी January intake मिल सकता हो भी तौने Favourite downtown Vancouver विच तो अधिली तौनो करना किवेगा जाएड है 540 940 रहते शानो डायल करना है तगlor your जो सी परस्ONA ली नान बापाइटमें लेना चांदे हो तो साधे चेंदेहट ओफिस विच माम भी हो साथे चंडीकड आफ़िस तौनो उन्या नुम्ल सकते हो जो साथे नपैच आइड नी university specially so otherwise मैं बात करते हूं तो university canada west की application fees 150 150 dollar so अगर ESSA apply कर रहे हैं तो application fee waiver for जो ESSA student apply and अगर मैं tuition fees की बात करते हूं तो इनकी tuition fees 35,100 dollar for the old course यानि की 2-year okay 35,100 हसाब बड़ा कमजूर 35,000 dollars यानि की 17,500 per year per year फिर था बहुत जादा महिंगा हां मतलब Indian currency के हिसाब से अगर अगर आप calculate करो तो that will be 10 lakh approximately okay 10 से 11 lakh आप मान के चले हैं ते फिर तुसी हून भी इंतजार क्यों कर रहे हैं तुसी फटा फट सादेना contact करो 9400 नी 9400 नी ते ते अपना जड़ा upcoming intake है उदे लिए तुसी हले भी अप्लाई कर साथे हो यह ता हो गया ma'am वैंकोवर दी जड़ी तुसी गल केती है यह तो अलावा कोई होर ओप्शन है साथे को माम इसी इनुवर्सिटी में अगर किसी स्टूडेंट ने बाचलर के लिए अप्लाई करना है उनिवर्सिटी कानडा वेस्ट में जू दी ऑप्शन इस बचलर अफ न बचलर अफ न बिजनेस आप्लाई करने के लिए जा रहे हो तो उनका जो ताइम रहेगा ताइम पीरिए रहेगा यह तो यह फोगे अगर कोई प्लाई कर रहा है तो कमर्स बेग्रांड से हो जादा बेटर है इन दोनों फील्ड में तो किसे को यह को सादिन ऑपका भी दूसरा है आपका विन-बुसनेस एडिनिस बच्रिशन सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर कुई अगर सुट्ट ऐसे अगर गडाउन से है, तो दे थे प्रोग्राम इन आपर आदे भी इस्तियार किपी जाएगा। इदेली में में जडे माक्स ने साथे academic score है ओ किन ना को हुवे? 55-60% यह तो कोई गाली नहीं ते, I'll switch 6 not less than 6 for undergraduate, for postgraduate it is 6.5 not less than 6 अगर किसी student के एक में 5.5 हैं, so they are giving you know English course along with the degree but again, मेरी recommendation यह है कि अगर आपके 6.56 हैं, तो आप MBA के लिए अप्लाई करें अगर आप undergraduate के लिए अप्लाई कर रहें, तो at least आपका 6 each होना चाहिए ते जी, by chance तो इंज लग रहा है कि तो आपका IELTS ती त्यारी करण्च कुछ मुश्कल आ रही है ते उदेच वी जो ESS है तो अड़ी पूरी मतद कर रहा है, जड़ा साथे ESS IELTS है अपने एक्सपर्ट्स तो इनने जड़े पड़े लिखे और अंगरेजी दे एक्सपर्ट ने उना ने तो अंगरेजी सखा के हटनी है ते उसी ESS ना सब बर्क करो ते असी तोड़ी IELTS थी PT थी त्यारी वी करोने है अनीता माम ने तोड़ी यह सारी यह प्रॉल्म सॉल्व कर देती है अपकमिंग जैन्वरी 22 जेड़ा इंटेक है उदेली तुसी हले भी अप्लाई कर सक देओ ते उदली तानो करना किये माम केड़ा नंबर डायल करना 90419 90419 9409 9409 ते जे तुसी परस्नली मामनों चंडीगड ओफिस आके मिलना चांदे हो तामी तुसी सिर्फ एही नंबर डायल करना है 90419 90419 ते अपना विदेश जाके कैनडा जाके पढ़न दा सुपना तुसी हले भी पूरा कर सकते हो एदे नाल ही एनिता माम थैंक्यू सो मुझ फो यू हेल्प ते मैंनू डॉक्टर सपनसंदू नू एसस तो दियो इजासत फिर मिलांगे सख्यादू ते मैंनू थाड़ागे सब्सक्वाइब एड़ा जाएब एड़ाइब एड़ा जाएब ऑपना बार जाएब एटिज धना है